Hello, welcome to AEC plus powered by advance engineering classes. So dear students, आज हम लोग लेके आए हैं mppgcl exam के लिए पावर जनरेशन रिलेटेड कुछ सेंटर्स हैं, पावर जनरेशन जो प्लांट्स हैं, पावर प्लांट्स हैं, उनके बारे में जानकारी। Specially we are going to discuss about the nuclear power plants. हम लोग विशेषकर परमाणु जो ऊर्जा गृह हैं उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। चलिए पहले हम लोग समझ लेते हैं पावर जनरेशन के बारे में। तो हम लोग देखते हैं हमारे पास जो पावर के जो सोर्सेस हैं उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जो एक सोर्स है जिसको हम लोग कहते हैं कन्वेंशनल सोर्स और एक है नॉन कन्वेंशनल सोर्स। जो कन्वेंशनल सोर्स है उसको ही हम लोग कहते हैं कन्वेंशनल सोर्स को, जिसको परंपरागत ऊर्जा के साधन भी कहा जाता है, परंपरागत ऊर्जा के साधन कहा जाता है। और एक है नॉन कन्वेंशनल जिनको कहते हैं गैर परंपरागत। परंपरागत जो बहुत समय से चले आ रहे हैं, परंपरागत है जिनका अमाउंट फिक्स है और एक समय पर आकर के उनके समाप्त होने का खतरा बना हुआ है। नॉन कन्वेंशनल वो हैं जो नवीनीकृत हैं, जिनको हमने नया खोजा है, उनके समाप्त होने के खतरा इतना ज्यादा नहीं है जितना कि इनका है, इनका अमाउंट फिक्स है। इसलिए परंपरागत और अपरंपरागत यानी कि कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल को दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। अब जो परंपरागत है उसमें हमको दो चीजें मिलती हैं, एक मिलता है एटॉमिक पावर, एक मिलता है थर्मल पावर। एटॉमिक पावर वे स्टेशन है जहां पर एटम के फिजन से एनर्जी को क्रिएट करके पावर जनरेट की जाती है। याद रखेंगे, एटम का फिजन करा करके उससे जो एनर्जी क्रिएट होती है उससे हम लोग पावर बनाते हैं। हाई अमाउंट में बनता है, बहुत एनर्जी क्रिएट होती है एटम से। दूसरा है थर्मल पावर। थर्मल पावर का मतलब है कि वहां किसी ने कंबक्शन से किसी ना किसी फ्यूल का यूज कर सकते हैं कंबक्शन कराने के लिए, यानी दहन कराने के लिए किसी ना किसी फ्यूल को जलाया जाता है, कंबक्शन उसमें होगा। तो थर्मल पावर में कोल का यूज किया जा सकता है, जैसे लिग्नाइट कोल का यूज किया जा सकता है, गैस का यूज किया जा सकता है, डीजल का किया जा सकता है और नेचुरल गैस का किया जा सकता है। इसलिए थर्मल पावर स्टेशन में फ्यूल के रूप में ये सारी चीजें यूज होती है। किसी भी थर्मल में अगर कोल का यूज है तो कहेंगे coal based thermal power station है, अगर लिग्नाइट का यूज है तो lignite based thermal power station है, अगर गैस पर गैस का यूज किया जा रहा है वहां पर कंबक्शन के लिए, कंबक्शन के लिए तो गैस बेस्ड पावर स्टेशन है, थर्मल पावर स्टेशन है। और अगर डीजल का किया जा रहा है तो diesel based thermal power station है। तो थर्मल पावर स्टेशन में एक तरह का फ्यूल नहीं, कई तरह के फ्यूल का यूज किया जा सकता है। और जब ये फ्यूल कंबक्शन करता है तो ये बहुत सारी हानिकारक गैसों को एमिट करता है जो एनवायरनमेंट को अफेक्ट करती हैं। इसीलिए इनको कम करने की प्लानिंग चल रही है और उसके अल्टरनेटिव हम लोग लगातार ढूंढ रहे हैं। उनमें हम लोग जा रहे हैं नॉन कन्वेंशनल की तरफ, जहां से बहुत कम वहां से बहुत कम एमिट की जा जाते हैं हानिकारक या हार्मफुल गैसेस एनवायरनमेंट के लिए। जैसे हाइड्रोइलेक्ट्रिक है, इसमें किसी भी प्रकार की गैस एमिट नहीं की जाती है, किसी भी प्रकार की गैस एमिट नहीं की जाती है। दूसरा है सोलर, ये तो आप जानते ही हैं कितना अच्छा है, बिल्कुल क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है। ये भी क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है जहां से किसी प्रकार का को, <coughs> कोई भी डेंजरस गैसों का एमिशन नहीं होता है। विंड एनर्जी भी क्लीन है, बायोमास है, टाइडल है, जियोथर्मल है। ये सारे के सारे वो सोर्स ऑफ एनर्जी हैं जो रिन्यूएबल हैं, जिनका नवीनीकरण किया जा सकता है, इनका नवीनीकरण नहीं किया जा सकता है, यानी इनको बारंबार करके यूज किया जा सकता है। समझ गए? तो ये दो तरह की एनर्जी के बारे में हम लोगों को डिस्कशन करना है। तो चलिए हम लोग समझते हैं, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्पेशली एटॉमिक पावर के बारे में। एटॉमिक पावर की जर्नी इंडिया में कैसी रही उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका के द्वारा जापान पर एटॉमिक बॉम्ब का यूज किया गया। पहला बॉम्ब यूज किया गया सिक्स ऑफ अगस्त 1945 और दूसरे बॉम्ब का यूज किया गया नाइन्थ ऑफ अगस्त 1945। पहले बॉम्ब को नाम दिया गया था लिटिल बॉय और सेकंड बॉम्ब को नाम दिया गया था फैटमैन। तो ये जो दो बॉम्ब गिराए गए, इससे लोगों को एक बड़ा कॉन्सेप्ट समझ में आया, एक चीज समझ में आया लोगों को वर्ल्ड में कि एटॉम की पावर कितनी होती है, और अगर किसी एटॉम में इतनी सारी पावर है तो क्या उस पावर का यूज हम पॉजिटिव वे में भी कर सकते हैं, क्या ऐसे ही निगेटिव में, डिस्ट्रक्टिव वे में ही करेंगे उसका नाम, उसका यूज कैसे कर सकते हैं। तो इस एटॉम की पावर को पॉजिटिव वे में यूज करने के लिए दुनिया के बहुत सारे देशों ने इस पर काम करना शुरू किया। जस्ट आफ्टर इंडिपेंडेंस इंडिया में भी डिपार्टमेंट ऑफ साइंटिफिक रिसर्च बनाया गया। तो डिपार्टमेंट ऑफ साइंटिफिक रिसर्च बनाया गया, उस डिपार्टमेंट ऑफ साइंटिफिक रिसर्च को ये जिम्मेदारी दी गई कि वह लगातार साइंटिफिक डेवलपमेंट के लिए काम करे, और उसी साइंटिफिक डेवलपमेंट में काम करने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ साइंटिफिक रिसर्च ने यहां पर बहुत सारे रिसर्च सेंटर बनाए, और उन रिसर्च सेंटर में इसके एटॉमिक रिसर्च सेंटर भी बनाए गए। तो जो डिपार्टमेंट ऑफ साइंटिफिक है वो इंडिया में पायोनियर है इस पूरे के पूरे साइंटिफिक प्रोग्राम का, और उसमें ही हमारा एटॉमिक प्रोग्राम भी आता है। जैसे हम देखेंगे उसी साइंटिफिक डिपार्टमेंट ने सबसे पहले एटॉमिक एनर्जी कमीशन बनाया 1948 में। जस्ट आफ्टर इंडिपेंडेंस नेहरू जी ने एटॉमिक एनर्जी कमीशन बनाया और उस कमीशन को जिम्मेदारी दी गई कि एटॉमिक के पॉजिटिव वे में रिसर्च पर काम किया जाए ताकि हम उसका अच्छा यूज कर सकें। हालांकि इसको लेकर के लोगों में बहुत मतभेद थे, कॉन्फ्लिक्ट थे, क्योंकि एटॉम का यूज डिस्ट्रक्टिव वे में ना किया जाए और भारत एक शांतिप्रिय देश था, इसलिए हम लोग एटम का यूज करने में बहुत हिचकिचा रहे थे, हेजिटेट कर रहे थे। लेकिन फिर भी एटॉमिक एनर्जी कमीशन को ये जिम्मेदारी दी गई कि रिसर्च सेंटर बनाए जाएं, और इस एटॉमिक एनर्जी सेंटर की स्थापना 1948 में महाराष्ट्र के मुंबई में की गई। This fact you have to keep in your mind. After this commission, this commission developed five different centers in different regions of this country. इस कमीशन ने अलग-अलग पांच क्षेत्रों में, भारत के अलग-अलग पांच क्षेत्रों में, क्षेत्रों में पांच अलग-अलग रिसर्च सेंटर बनाए। उन रिसर्च सेंटर को हम लोग कहते हैं Bhabha atomic research centre, जो मुंबई में बना हुआ है। Indira Gandhi centre for atomic research IGCAR, ये तमिलनाडु में बना हुआ है। Raja Ramanna centre for advance technology RRCAT, जो एमपी के इंदौर में बना हुआ है। Next one is variable energy cyclotron centres, जो वेस्ट बंगाल के कोलकाता में बना हुआ है। And next one is atomic mineral directorate for exploration and research, ये तेलंगाना के हैदराबाद में बना हुआ है। तो ये पांच सेंटर एनर्जी कमीशन जो बनाया गया था उसके द्वारा सेटअप किए गए और इन पांच सेंटरों ने इस देश में एटॉमिक एनर्जी के क्षेत्र में, एटॉमिक एनर्जी के फील्ड में बहुत अच्छा काम किया है। आइए पहले हम इन सेंटर्स के बारे में थोड़ा-थोड़ा समझ लेते हैं। पहला है Bhabha atomic research centre. It was founded in 1954 Mumbai, Maharashtra. Homi Jehangir Bhabha को इंडिया में न्यूक्लियर प्रोग्राम का फादर कहा जाता है। Father of nuclear programme in India Homi Jehangir Bhabha, Homi Jehangir Bhabha, उन्होंने ही सबसे पहले लेटर लिखा और प्राइम मिनिस्टर नेहरू जी से भी कहा और टाटा जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे यहाँ के बहुत फेमस उनसे भी कहा और उन्होंने बड़ी फंडिंग की। उसके बाद फंडामेंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ पर बनाया गया और उसी फंडामेंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट को 1954 में होमी जहांगीर भाभा ने एस्टेब्लिश किया और वही उसके पहले चेयरपर्सन भी बने। और इसके अलावा यहीं से इस इंस्टीट्यूट का नाम बदल करके 1966 में just after the death of Homi Jehangir Bhabha, और उनकी डेथ हुई ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1966 को, जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनकी मृत्यु के बाद इस रिसर्च सेंटर का नाम बदल करके भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के नाम से कर दिया गया, जिसे हम लोग बार्क के नाम से <coughs> जानते हैं। तो ये एक लीडिंग इंस्टीट्यूट है एटॉमिक रिसर्च के फील्ड में, एटॉमिक रिसर्च के फील्ड में एक लीडिंग इंस्टीट्यूट है। ये उसका डायग्राम है। Next, Indira Gandhi centre for advance atomic research. 1971 में इंदिरा गांधी ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को और पावरफुल बनाने के लिए एक नया सेंटर डेवलप कराया जिसका नाम है Indira Gandhi centre for atomic research. ये भी एटॉमिक रिसर्च के फील्ड में काम करने वाला बड़ा एक इफेक्टिव इंस्टीट्यूट है जो 1971 में तमिलनाडु के कलपक्कम में स्थापित किया गया। Next one is next one is Raja Ramanna centre for advance technology. ये एमपी के इंदौर में 1984 में लगाया गया और इसने मॉडर्न रिसर्च बहुत सारी की है न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर, और ताकि किस देश में न्यूक्लियर पर क्या रिसर्च हो रही है, न्यूक्लियर का यूज कैसे किया जा सकता है और उस, उसकी एनर्जी का यूज हम पॉजिटिव वे में कैसे कर सकते हैं, ये एडवांस टेक्नोलॉजी के रूप में कार्य करने वाला इंस्टीट्यूट है 1984 से। ये एमपी के इंदौर में है 1984 से। Next one, variable energy cyclotron centres, ये वेस्ट बंगाल के कोलकाता में लगाया गया और ये एनर्जी के जितने भी अल्टरनेटिव और सोर्स हो सकते हैं तो एटॉमिक एनर्जी के लिए भी ये काम करता है और अल्टरनेटिव अदर सोर्स के लिए भी काम करने वाला एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो एनर्जी कमीशन ऑफ इंडिया का के द्वारा ही स्थापित किया गया, उसके लिए ही ये काम करता है।
Next one, atomic mineral directorate for exploration and research. ये इंस्टीट्यूट 1948 में तेलंगाना हैदराबाद में, then Andhra Pradesh, now in Telangana, Telangana. तो अभी ये तेलंगाना के हैदराबाद में स्थित है और 1948 का से ही बना हुआ है और एक बेसिक चीजें अवेलेबल कराता है, डेटाज अवेलेबल कराता है रिसर्च फील्ड में, न्यूक्लियर रिसर्च फील्ड में। Next one is nuclear power corporation of India, NPCL. आप इसको याद रखिएगा कि अभी प्रेजेंटली इंडिया में न्यूक्लियर पावर को जनरेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल एनपीसीएल के पास है। तो NPCL is a leading body और the organisation which is regulating and controlling all the atomic powers in India. इसमें एटॉमिक पावर को कंट्रोल कर रही है और बहुत सारे जो पावर स्टेशन हैं उसको एनपीसीएल कंट्रोल भी कर रही है और मॉनिटर भी कर रही है। It was set up in 1987 Mumbai Maharashtra. तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है and it is functioning, it is operational from 1987, तब से यह काम कर रहा है। Next one, next one is Bharatiya Nabhikiya Vidyut Nigam limited. Bharatiya Nabhikiya Vidyut Nigam limited, it was founded in 2003 Chennai Tamil Nadu. आप देख रहे हैं जैसे जैसे एटॉमिक एनर्जी की डिमांड बढ़ती जा रही है, अलग-अलग सेंटर्स भी डेवलप किए होते रहे हैं और अभी भी लेटेस्ट हमारे पास 2003 का ये भावनी सेंटर्स है और ये बहुत सारे रिएक्टर्स को कंट्रोल भी कर रहा है और नए-नए रिसर्च भी कर रहा है। तो ये चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। Next one is atomic energy regulatory board. Atomic energy regulatory board ये भी इंडिया में एक लीडिंग है। जैसे एनर्जी का यूज हम किस फील्ड में करेंगे, कितना करेंगे और कहीं डिस्ट्रक्टिव तो नहीं है, कहीं रेडिएशन तो नहीं फैलेगा, तो जितने सेफ्टी फीचर्स हैं इन सारी चीज़ों को डेवलप करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको दी गई है एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड को, जो 1983 में महाराष्ट्र के मुंबई में सेटअप किया गया। और यह एनर्जी कमीशन के अंडर में काम नहीं करता है, एनर्जी कमीशन के अंडर में नहीं है ये, ये सेपरेट डिपार्टमेंट है जो रेगुलेटरी पॉलिसीज बनाता है एटॉमिक के, एटॉम के यूज करने के लिए। The next one is international atomic energies agency. अगर आपने पढ़ा होगा IAEA, international atomic energy agency, ये यूएनओ की एक सब्सिडरी अलायंस, अलायंस एजेंसी है जो पूरे वर्ल्ड में न्यूक्लियर प्रोग्राम को रेगुलेट करने के लिए एस्टेब्लिश की गई थी 1957 में और इसका हेडक्वार्टर है ऑस्ट्रिया के वियना में। ऑस्ट्रिया के वियना में इसका हेड ऑफिस है। तो first of all keep remember all the locations and the year of establishment about various institution regarding the nuclear energy in India and in international में। तो जो भी संस्था है पहले तो उनकी स्थापना ईयर और वो कहां पर स्थित है, उनका हेडक्वार्टर कहां पर है, ये आपको पता होना चाहिए। First of all basic knowledge है ये उसका, उसके बारे में काम करने का।
नेक्स्ट वन है कि न्यूक्लियर रिएक्टर काम, काम कैसे करता है। अब हमने तो ये तो समझ लिया कि कौन-कौन सी बॉडी उसमें क्या-क्या रोल प्ले कर रही है, लेकिन बेसिक टेक्निकल चीज ये है कि वो काम कैसे करता है। तो आप समझेंगे कि हम समझेंगे कि न्यूक्लियर जो रिएक्टर है वो किस वे में काम करता है। आपने जब भी कोई न्यूक्लियर रिएक्टर का फोटो देखा होगा या आपने कहीं विजिट किया होगा तो उसमें आपको तीन सेगमेंट स्पेशल दिखाई देते हैं। एक दिखाई देता है एक बड़ा सा जिससे चिमनी, जिससे धुआं सा निकलता रहता है, दैट इज स्टीम, और उसको हम लोग कहते हैं कूलिंग टावर। ये कूलिंग टावर होता है। तो ये हो गया कूलिंग टावर, ठीक। अगर हम ये कूलिंग टावर है और ये आपके पास एक वैसी डोम शेप दिखाई देता होगा, डोम शेप सारे न्यूक्लियर प्लांट में होता है, उसको हम लोग कहते हैं रिएक्टर। ये है रिएक्टर। यही सबसे बड़ी और पावरफुल और मेन फंक्शनिंग यूनिट होती है किसी भी पावर प्लांट की। इसको समझना बहुत जरूरी है रिएक्टर को। रिएक्टर को हम समझेंगे तो दो सेगमेंट हुए, तीसरा सेगमेंट होता है टरबाइन और इलेक्ट्रिक जनरेटर का, है ना। टरबाइन ये है और ये इलेक्ट्रिक जनरेटर है, ये टरबाइन है और ये इलेक्ट्रिक जनरेटर है। और जैसे ही टरबाइन घूमेगा तो इलेक्ट्रिक जनरेशन से जो बिजली है वो जाकर के सर्विस लाइन के द्वारा लोगों को पहुंचा दी जाएगी, ठीक है। काम केवल इतना सा होता है कि इस रिएक्टर में एक प्रोसेस की जाती है जिसको कहते हैं फिजन, और उस फिजन जो एटम के जो फिजन प्रोसेस होती है उससे हाई अमाउंट में एनर्जी डेवलप होती है, और उस हाई अमाउंट की एनर्जी का यूज वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए कर लिया जाता है। और जैसे ही वाटर स्टीम में कन्वर्ट होता है वो स्टीम इतनी रैपिडली स्पीड से आकर के इस टरबाइन को घुमा देती है, और ये टरबाइन से जो शाफ्ट कनेक्ट है वो जनरेशन की टरबाइन को घुमा देती है, जनरेशन की शाफ्ट को घुमा देती है, और जैसे ही जनरेटर एक पर्टिकुलर अमाउंट में स्पीड से घूमता है वो एनर्जी क्रिएट कर देता है, और उसी पावर को फिर हम सर्विस लाइन के द्वारा लोगों तक पहुंचा देते हैं। ये सिंपल सा प्रोसेस है। और स्टीम से जो पानी आता, इससे स्टीम जो आती है टरबाइन को घुमाने के बाद तो वो ठंडी हो जाती है, थोड़ी सी ठंडी होने लगती है, और ठंडी होने के बाद जब वो नीचे आती है तो उस टरबाइन को सीधे इस कूलिंग टावर में भेज दिया जाता है। एक कोल्ड पाइप के आसपास से गुजारा जाता है, उसको पास किया जाता है ताकि वो पानी में कन्वर्ट हो जाए, फिर से वाटर में कन्वर्ट हो जाए। और जैसे ही वो कूलिंग टावर में जाती है तो उसके एरिया को फैला दिया जाता है और वहां से उसको नीचे गिरा करके ठंडा कर दिया जाता है, और कुछ अमाउंट में वो एवोपरेट भी हो जाती है। जैसे ही वो नीचे गिरता है तो वापस पंप से उसको फिर से भेज दिया, रिएक्टर के पास भेज दिया जाता है, जहां वो फिर से स्टीम में कन्वर्ट होने लगती है। इस प्रोसेस को ही कहते हैं एटॉमिक एनर्जी जनरेशन। ये एटॉमिक एनर्जी जनरेशन होता है। तो रिएक्टर, टरबाइन, टरबाइन जनरेटर और ये कूलिंग टावर, ये तीन चीजें किसी भी पावर प्लांट में देखी जाती हैं। उसके तीन हिस्से होते हैं पावर प्लांट के, समझ गए। न्यूक्लियर पावर प्लांट के यही तीन हिस्से हमको दिखाई देते हैं। मैक्सिमम सारे के सारे प्लांट में लगभग लगभग ऐसे ही चीजें होती हैं, क्योंकि टरबाइन और जनरेटर तो सभी जगह होता ही है जिससे वो बिजली बनाई जाती है, ठीक है। और जहां पर कूलिंग टावर नहीं होता है, जैसे हाइड्रो में कूलिंग टावर की जरूरत नहीं पड़ती है, है ना, उसमें कूलिंग टावर नहीं होता। <coughs> तो यहां से बिजली ऐसे प्रकार से बनाई जाती है। अब हमको समझना है कि रिएक्टर काम कैसे करता है। एक्चुअली में मेन फंक्शनिंग टेक्निकल पार्ट है रिएक्टर को समझना। तो हम लोग रिएक्टर को समझते हैं कि वो कैसे काम करता है। ये है हमारे पास एक रिएक्टर, ठीक है ना। रिएक्टर को समझने से पहले पहले हम ये देखते हैं कि जो यूरेनियम हमको मिलता है वो होता क्या है, ठीक है। तो हमको नेचुरल यूरेनियम मिलेगा, नेचुरल यूरेनियम। नेचुरल यूरेनियम में हम लोग देखेंगे तो यूरेनियम 235 है वो 0.07% के आसपास रहता है, 0.072% के आसपास रहता है। और उसमें ये होता है यूरेनियम 235, और बेसिकली उसमें होता है 99% यूरेनियम 238। तो यूरेनियम 238 उसमें ज्यादा होता है। अब 238 का फिजन बहुत तेजी से नहीं कराया जा सकता, उसका फिजन नहीं होता है, फिजन 235 का होता है, और 235 नेचुरल यूरेनियम में कम है। तो इसमें क्या किया जाएगा सेकंड प्रोसेस में, इस यूरेनियम के साथ, इस यूरेनियम का होगा एनरिचमेंट। एनरिचमेंट तो एनरिचमेंट में क्या होगा, जो ये यूरेनियम आपको दिखाई दे रहा है नेचुरल यूरेनियम, उसमें लो परसेंटेज किसका है अभी, यूरेनियम 235 का, तो उसके यूरेनियम 235 का परसेंटेज उसमें बढ़ाया जाएगा। उस परसेंटेज को बढ़ाने की प्रोसेस को हम लोग कहते हैं एनरिचमेंट। और एनरिचमेंट के बाद जो यूरेनियम हमको मिलेगा वो दो तरीका हो सकता है, दो प्रकार का हो सकता है। एक को हम कहेंगे लो एनरिच यूरेनियम और एक होगा high enrich uranium. High enrich uranium, high enrich क्या होगा, जिसमें मोर देन 20%, मोर देन 20% से ज्यादा यूरेनियम 235 आ जाएगा। और जहां होगा लेस देन 20%, जो बेसिकली होता है 3 से 5% कॉमनली, और अगर इससे ज्यादा होगा तो वो हो सकता है 22 लेकर के 85%। तो ये दो तरह का एनरिच यूरेनियम हमको मिलेगा। तो अगर वो लेस देन 20% से कम का यूरेनियम हमको मिला है तो इसका यूज हम लोग करेंगे रिएक्टर में, रिएक्टर में पावर जनरेट करने के लिए, पावर जनरेट करने के लिए, क्योंकि ये कंट्रोल है, बहुत ज्यादा अमाउंट में डिस्ट्रक्टिव नहीं हो सकता है। और ये आप समझ रहे हैं ये अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, इसका यूज हम करेंगे एटम बॉम्ब में, इसका यूज हम लोग एटम बॉम्ब में करेंगे, एटम बॉम्ब को बनाने के लिए। तो देखिए जो यूरेनियम हमको मिला है उसमें मैंने आपको एक ही चीज समझाया है कि एनरिचमेंट प्रोसेस क्या है। तो enrichment process is a process in which In which natural uranium is enriched with the percentage of uranium 235। तो यूरेनियम 235 का अमाउंट उसमें बढ़ा देने की प्रोसेस को ही हम लोग कहते हैं एनरिचमेंट। जब एनरिचमेंट उसका हो जाएगा तो वो एनरिचमेंट ऐसा भी हो सकता है कि 20% से कम उसमें यूरेनियम 235 हो या 20% से ज्यादा यूरेनियम 235 हो। अगर ट्वेंटी, 20% से कम है तो उसको कहेंगे लो एनरिच्ड, और 20% से ज्यादा है तो उसको कहेंगे हाई एनरिच, अ, यूरेनियम। तो हाई एनरिच यूरेनियम में अगर 235 से ज्यादा है, इसका मतलब है कि उसको डेडली, अ, डिस्ट्रक्शन के लिए यूज किया जाएगा। अगर 20% से कम है तो उसको एटॉमिक एनर्जी क्रिएट करने के लिए किया जाएगा। और इसमें जो एक, अ, कॉमन है वो है 3 टू 5% एनरिचमेंट करते हैं, इतना ही जरूरी होता है न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए। तो ये तो हो गया यूरेनियम। जब यूरेनियम का एनरिचमेंट कर लिया जाता है तो करने के बाद उसका क्या करते हैं, उसके छोटे-छोटे पैलेट्स बनाते हैं, उसके छोटे-छोटे पैलेट्स बनाते हैं यूरेनियम के। कैसे पैलेट्स बनते हैं, जैसे ये छोटा सा पैलेट्स है, ये पैलेट्स है, ये पैलेट्स है, ये पैलेट्स है, ये पैलेट्स है, ऐसे छोटे-छोटे पैलेट्स बनाते हैं यूरेनियम के 1 इंच के, छोटे-छोटे एक-एक इंच के पैलेट्स बनाते हैं। और इन सारे के सारे जो पैलेट्स हैं, इन सारे पैलेट्स को फिर एक इकट्ठा करके एक रॉड के अंदर डाल दिया जाता है। एक, एक ऐसा स्टिक होती है उसके अंदर उसको डाल दिया जाता है रॉड के अंदर, और उस पाइप को ही हम लोग रॉड जो तैयार हो जाती है छोटे-छोटे, अ, उसकी पैलेट्स की, उसको हम लोग कहते हैं फ्यूल रॉड, उसको हम लोग कहते हैं फ्यूल रॉड। तो ये फ्यूल रॉड है हमारी, और इस फ्यूल रॉड की जो कोटिंग है वो होती है जिरकोनियम की। ये जिरकोनियम की कोटिंग होती है और इसको दोनों तरफ से सील कर दिया जाता है ताकि ये पूरा यूरेनियम कहीं भी रेडियो एक्टिविटी को स्प्रेड ना करे, सीधा का सीधा रिएक्टर में उसको ले जाए। तो यूरेनियम को रिसर्च सेंटर में पैलेट्स के रूप में डेवलप करने के बाद उसे फ्यूल रॉड में तब्दील कर दिया जाता है, और इन सारी रॉड्स को जब इकट्ठा करके एक बंडल बनाया जाता है तो उसको कहते हैं फ्यूल बंडल। तो ये फ्यूल का बंडल होता है और इसी बंडल को रिएक्टर में यूज किया जाएगा। ऐसी बहुत सारी रॉड्स को एक साथ जोड़ दिया जाएगा तो वो एक तरह का बंडल बन जाएगा रॉड्स का, और तभी यूरेनियम कैरी करने के लायक होता है, ट्रांसपोर्ट करने के लायक होता है, वरना रेडिएशन का खतरा उसका बना रहता है, तभी वो कैरी करने के लायक होता है। समझ गए? तो यूरेनियम को कैरी करने के लिए उस पर एक वो यूज किया जाता है कोटिंग, इसको कहते हैं जिरकोनियम। यानी जिरकोनियम की ट्यूब में पैलेट्स को भर दिया जाता है और उससे जो ट्यूब तैयार होती है उसको कहते हैं फ्यूल ट्यूब, फ्यूल रॉड कहते हैं उसको। ऐसी फ्यूल रॉड को एक साथ कर देंगे तो वो हो जाएगा एक बंडल। उस बंडल को हम लोग इसमें यूज करेंगे। अब हम देखते हैं इसको काम कैसे करता है ये बंडल। अब मान लीजिएगा ये एक बंडल पड़ा हुआ है, ये यूरेनियम का है, एक बंडल ये पड़ा हुआ है, एक बंडल ये पड़ा हुआ है, तीन बंडल इसमें इसके अंदर हैं, किसके अंदर, रिएक्टर के अंदर। रिएक्टर के अंदर जब फिजन होगा तो आप जानते हैं हाई अमाउंट में एनर्जी बनेगी, तो उसको कंट्रोल करने के लिए रिएक्टर को हाई कंक्रीट वॉल से कवर किया जाता है। हाई कंक्रीट वॉल से कवर किया जाता है ताकि उसमें किसी प्रकार का एक्सप्लोजन या किसी प्रकार का लीकेज हो तो रेडियो एक्टिविटी लोगों तक ज्यादातर ना पहुंच पाए। तो याद रखेंगे रिएक्टर की वॉल बहुत पावरफुल होती है कि वह किसी प्रकार के एक्सप्लोजन और लीकेज को रोक के रख सकती है, और इस पर कंट्रोल करने के लिए और भी चीजें हैं जिनको हम लोग समझते हैं। अब मान लीजिएगा ये जो पड़े हुए हैं बंडल्स, इनमें आपने न्यूट्रॉन को न्यूट्रॉन को दिया और यहां से शुरू हो गया उसमें फिजन। जैसे ही फिजन शुरू हुआ तो फिजन तो चेन रिएक्शन होती है, कितनी भी एनर्जी क्रिएट हो जाएगी उसमें। तो क्या करेंगे, तो उससे बचने के लिए एक कॉन्सेप्ट है कि इसके बीच में हम लोग एक मैकेनिज्म होता है कि जब जरूरत पड़ती है तो इसमें कुछ रॉड्स डाल दी जाती हैं। और ये रॉड्स जो डाली जाएंगी इनको हम कहते हैं कंट्रोलिंग रॉड्स। तो जैसे ही मैकेनिज्म स्टार्ट करेंगे, हमको लग रहा है कि हाई अमाउंट में जा रहा है पूरा का पूरा फिजन, तो उसमें रॉड इंसर्ट कर दी जाएंगी। जैसे ही रॉड इंसर्ट होंगी तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन उन पर चिपक जाएंगे, और जैसे ही उन पर चिपक जाएंगे तो फिजन जो है, फिजन की पावर है वो थोड़ी-थोड़ी कम हो जाएगी, चेन रिएक्शन कम हो जाएगी। तो अभिक्रिया धीरे-धीरे करके रिएक्शन कम होने लगेगी। अब ये रॉड्स हैं, इनको हमको पता होना चाहिए। ये रॉड्स या तो हम कैडमियम का यूज कर सकते हैं, या इंडियम का यूज कर सकते हैं, या फिर बोरॉन का यूज कर सकते हैं। तो we have three options, cadmium, indium और बोरॉन। इन छड़ों को हम लोग यूज कर सकते हैं किसके लिए, उस पर अभिक्रिया को कंट्रोल करने के लिए। तो कंट्रोलिंग के रूप में हम इनका यूज कर लेते हैं। किसका, कैडमियम, इंडियम और बोरोन का यूज कर लेते हैं। आप समझ गए। तो ये कब करते हैं, जब हमको लगता है कि चेन रिएक्शन बहुत हाई स्पीड से जा रहा है, मतलब बहुत ज्यादा हो रहा है, और इतना कंबक्शन अगर इस, सॉरी इसमें इतना सारा वो फिजन हो जाएगा तो वो अनकंट्रोल ना हो जाए और हमारी फैसिलिटी डिस्टर्ब ना हो जाए, पूरा का पूरा रिएक्टर डिस्टर्ब ना हो जाए। इसके अलावा इसमें एक और कंपोनेंट का यूज करते हैं जिसको हम लोग कहते हैं मॉडरेटर। तो मॉडरेटर का काम क्या होता है, फिजन की स्पीड को स्लो डाउन करना, है ना, स्पीड को स्लो डाउन करना। और स्लो डाउन स्पीड को करने के लिए हम यूज करते हैं मॉडरेटर का। तो किसी भी न्यूक्लियर प्लांट में मॉडरेटर के लिए हम लोग जिनका यूज करते हैं वो डी टू ओ हो सकता है, वो ग्रेफाइट हो सकता है, ग्रेफाइट, या फिर वो नॉर्मल लो वाटर हो सकता है। ठीक है, तो यानी कि वाटर हो सकता है, हैवी वाटर हो सकता है, या ग्रेफाइट हो सकता है। इनको हम लोग मॉडरेटर के रूप में यूज करते हैं। Moderator is a process which slow down the speed of fission. Fission की स्पीड को, रिएक्टर की स्पीड को वह कम करता है और हमारा जो रिएक्टर है वो खतरे से बाहर हो जाता है। ठीक है, अब इसमें इतना सारा फिजन होगा तो हीट भी बहुत बनती है, तो उस हीट को कंट्रोल करने के लिए इसमें हम कूलेंट का यूज करते हैं, कूलेंट का। और कूलेंट के रूप में हम लोग किसका यूज कर सकते हैं, वाटर का यूज कर सकते हैं। दूसरा लिक्विड लिक्विड सोडियम का यूज कर सकते हैं, सोडियम और पोटेशियम के एलॉय का यूज कर सकते हैं। तो यहां पर जो यूज कर सकते हैं कूलेंट के रूप में, इनका यूज कर सकते हैं। तो कूलेंट से क्या होता है कि इसका जो टेम्परेचर है उसको हम लोग मैनेज कर सकते हैं, हीट को बहुत जल्दी ही उसको वापस उसमें स्टीम में बनने से वहां तक पहुंचने के लिए हम कूलेंट का यूज कर लेते हैं। ठीक है, तो ये रिएक्टर में जो प्रोसेस है वो मैंने आपको समझाया कि रिएक्टर के अंदर क्या होता है। तो रिएक्टर के अंदर हम लोग फ्यूल की जो पैलेट्स की जो बनी हुई जो वो है बंडल है उसको डाल देते हैं, उस बंडल का हम फिजन कराते हैं। जैसे ही फिजन होता है तो वहां पर हाई अमाउंट एनर्जी होती है, उस एनर्जी से फिर जाकर के पानी है उसको हीट उसमें स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है और वो स्टीम रैपिड से जाकर के टरबाइन को घुमा देती है और टरबाइन की जो शाफ्ट है वो जनरेशन से कनेक्ट होती है और जनरेटर की शाफ्ट जैसे ही घूमती है तो वहां से बिजली जन, इलेक्ट्रिक जनरेट हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जनरेट हो जाती है और वो सीधी की सीधी सर्विस लाइन के द्वारा लोगों तक पहुंचा दी जाती है। तो ये है उसका प्रोसेस। बस इसमें याद ये रखना है कंपोनेंट्स कि हम लोग कंट्रोलिंग रॉड्स को किस किस से बना सकते हैं, कूलेंट के रूप में किसका यूज कर सकते हैं या फिर मॉडरेटर के रूप में क्या यूज कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि जो डी टू ओ है, हैवी वाटर है, उसका यूज आप कूलेंट के रूप में भी कर सकते हैं और मॉडरेटर के रूप में भी कर सकते हैं। याद रखेंगे हैवी वाटर का यूज कूलेंट और मॉडरेटर दोनों के रूप में किया जा सकता है। एक ऐसा एक वो है कंपोनेंट, समझ गए। अब हम इनको देख लेते हैं कैसे काम करता है। एनरिचमेंट प्रोसेस आपको समझ में आ गई, एनरिचमेंट क्या होता है यूरेनियम का, और बिना एनरिचमेंट के यूरेनियम काम नहीं करेगा रिएक्टर में, क्योंकि इसमें लो अमाउंट ऑफ यूरेनियम 235 होता है, इसलिए यूरेनियम का परसेंटेज बढ़ाने को ही हम लोग एनरिचमेंट करते हैं। और ये 20% से कम करेंगे, याद रखिएगा, इससे ज्यादा करेंगे तो फिर जो अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, और अगर वो अनकंट्रोल्ड हो गया तो आप जानते हैं कि हम लोग वेपन की ओर चले जाएंगे, डिस्ट्रक्टिव ओर में चले जाएंगे, फिर हम लोग उसकी ओर नहीं आ पाएंगे, जिसको हम लोग कहते हैं कि एनर्जी जनरेशन की ओर। इसीलिए इसमें इतने सारे कंट्रोलिंग फीचर्स लगाए गए हैं, क्योंकि ये फिजन अनकंट्रोल हो गया तो वो वेपन का ही काम करेगा, फिर उस पर कोई कंट्रोल नहीं लगा सकता, रेडिएशन फैल जाएगा चारों तरफ। इसलिए फैसिलिटी को बहुत पावरफुल बनाया जाता है। चलिए देखते हैं कौन कौन से कंपोनेंट्स का यूज करते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा होगा यूरेनियम, यूरेनियम नेचुरल यूरेनियम, और ये आपको दिखाई दे रहा होगा पैलेट्स। जैसे मैंने बताया कि यूरेनियम के छोटे छोटे पैलेट्स बना दिए जाते हैं, और ये पैलेट्स किसके होते हैं, एनरिच्ड यूरेनियम के होते हैं। ऐसे ही पैलेट्स को ऐसे करके जोड़ दिया जाता है और फिर बनती है एक फ्यूल रॉड। इस फ्यूल रॉड में लगभग 300 पैलेट्स होते हैं, 300 पैलेट्स होते हैं, और रॉड्स होती है 4 मीटर की, 4 मीटर की ऑलमोस्ट रॉड होती है। और ऐसी ही रॉड्स को जब इकट्ठा कर देते हैं तो बन जाता है बंडल। ये आपको दिखाई दे रहा होगा, जैसे एक रॉड ये है, एक रॉड ये है, एक रॉड ये है, तो ऐसे ही रॉड्स का एक बंडल बना हुआ है और यही बंडल यूज किया जाएगा फ्यूल के रूप में रिएक्टर में फिजन को कराने के लिए। ये आपको दिखाई दे रहा होगा ग्रेफाइट। ग्रेफाइट मैंने आपको बताया है ग्रेफाइट किस किसके लिए यूज किया जाता है, तो ग्रेफाइट मॉडरेटर के रूप में हम लोग इसको यूज कर सकते हैं।
मॉडरेटर का काम करता है ग्रेफाइट। ये है बोरोन, बोरोन कंट्रोलिंग रॉड पर काम करता है, कंट्रोलिंग रॉड पर यह काम करेगा। Next one is cadmium, same controlling rod इसी की बनी हो सकती है, या तो आप इसको बोरोन की बनाएं, कैडमियम की बनाएं, या और भी कंपोनेंट है जैसे इंडियम, इसको भी हम लोग कंट्रोलिंग रॉड में ही यूज कर सकते हैं, जिसकी चाहे उसकी हम लोग इसको बना सकते हैं। ये है जिरकोनियम, जैसे मैंने कहा कि जब एनरिच हो जाएगा तो एनरिच होने के बाद उसकी कोटिंग करनी पड़ती है, यानी जिरकॉन के बनी हुई ट्यूब में ही पैलेट्स को डाल दिया जाता है, इसको कहते हैं कोटिंग के लिए यूज करते हैं, एनरिच, एनरिच्ड यूरेनियम कोटिंग के लिए, कोटिंग के लिए यूज करते हैं। यह है हैवी वाटर डी टू ओ, और इसके दोनों यूज है, ये मॉडरेटर का भी काम कर सकता है और ये दूसरा काम कर सकता है कूलेंट का भी काम कर सकता है, कूलेंट का, ठीक है। कूलेंट हीट को एब्जॉर्ब करता है, मॉडरेटर स्पीड को स्लो डाउन करता है, दोनों में ये डिफरेंस है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब हम देखते हैं कि रिएक्टर इंडिया में कब कब बनाए गए, कौन कौन कुछ रिएक्टर इतने फेमस हैं, जैसे कि अप्सरा रिएक्टर है, ये आप जानते हैं होमी जहांगीर भाभा ने बनाया था, एक मेगावाट के लिए बनाया था और एशिया का फर्स्ट रिएक्टर है, एशिया का फर्स्ट रिएक्टर है जिसको अप्सरा नाम दिया गया। और ये किसका काम करता है, ये एक मेगावाट क्रिएट कर सकता था। इसके अलावा बनाया गया साइरस, ये बनाया गया है लगभग 40 मेगावाट के लिए, ये 40 मेगावाट के लिए बनाया गया। इसके बाद आया ध्रुव, जो लगभग 100 मेगावाट के लिए काम करता था। और नई सीरीज आई पूर्णिमा, उस सीरीज में 100 वाट नहीं, लगभग लगभग 540, 240 वाट इस हैवी सीरीज के ये बनाए जाते हैं। कामिनी भी हमारा एक रिएक्टर है जिसको जो इंदिरा गांधी सेंटर्स है वहां से उसको कंट्रोल किया जाता है कामिनी रिएक्टर को। तो रिएक्टर वे हैं जो रिसर्च सेंटर में डेवलप किए गए हैं कि वह किस किस लेवल पर किस किस पावर में एनर्जी को जनरेट करने के लिए काम में लाए जा सकते हैं। तो ये हमारे रिएक्टर्स हैं। इसमें याद रखिएगा ये इंडिया का ही फर्स्ट नहीं, एशिया का ही फर्स्ट है। अप्सरा इसको बनाया, इसको नाम दिया था अप्सरा नेहरू जी ने, और इस रिएक्टर को बनाया था होमी जहांगीर भाभा ने। दूसरा देखते हैं, अब देखते हैं इंडिया में कौन कौन से थर्मल पावर, जी एटॉमिक पावर प्लांट हैं जो काम कर रहे हैं। इंडिया में पहला जो nuclear power plant लगाया गया वो लगाया गया तारापुर में। तारापुर आप जानते हैं, और ये 1961 से बनना शुरू हुआ और 1969 में से यह ऑपरेशनल कर दिया गया। तब से इसने इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना शुरू कर दी। ये महाराष्ट्र के तारापुर में है और इसमें चार रिएक्टर्स हैं, इसमें चार रिएक्टर काम करते हैं। टोटल कैपेसिटी है इसकी 1400 मेगावाट, यानी चार रिएक्टर के, मैंने बताया एक रिएक्टर क्या होता है, ऐसे चार रिएक्टर वहां पर लगे हुए हैं। कहां पर? तारापुर में, और जो महाराष्ट्र में बना हुआ है। 1961 से बनना शुरू हुआ और 69 से ये ऑपरेशनल हो गया। कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था 1961 में, और इसको इंडिया का पहला पावर स्टेशन कहते हैं, फर्स्ट Nuclear power station. Next one is Narora atomic power station. ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में बना हुआ है। 1977 से इसका कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ और 1991 से ये ऑपरेशन हो गया नरोरा। और यहाँ पर दो रिएक्टर काम करते हैं और जिनकी टोटल कैपेसिटी है 440 मेगावाट, दो रिएक्टर हैं वो वहां पर काम करते हैं। किसी भी Nuclear Power Station में लगातार नए-नए जो रिएक्टर हैं उनको एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए प्लान्स चलते रहते हैं कि किसको नया स्थापित करना है, तो अभी भी बहुत सारी जगहों पर नए-नए रिएक्टर सेटअप किए जा रहे हैं। Next one is Rajasthan atomic power station, जिसको रावत भाटा के नाम से भी जानते हैं क्योंकि ये रावत भाटा नामक स्थान पर है। It was started to be in 1963 and commenced in 1973। ये 1963 से बनना शुरू हुआ और 1973 में आकर के ऑपरेशनल हो गया। इसमें 6 रिएक्टर हैं, 6 रिएक्टर पर काम करता है और 1080 मेगावाट विद्युत का उत्पादन करता है 6 रिएक्टर के साथ। यहाँ पर यानी सबसे ज्यादा रिएक्टर इसी में लगे हुए हैं काम करने के लिए, जहां से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। Next one is Kaiga. Kaiga that is in Kaiga Karnataka ये बना हुआ है and it was started in 1983 and came in existence as a functional in 2000। ये 1983 से बनना शुरू हुआ, 2000 में इसने उत्पादन करना शुरू किया। इसमें 4 रिएक्टर्स हैं और इसकी टोटल कैपेसिटी है 880 मेगावाट, 880 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है Kaiga. Next one is Madras atomic power station, जिसे कलपक्कम, अ, न्यूक्लियर प्लांट के नाम से भी जानते हैं क्योंकि चेन्नई के पास मद्रास में लगा हुआ है। 1970 से इसका बनना शुरू हुआ और 1984 में यह ऑपरेशनल हो गया। इसमें 2 रिएक्टर हैं और टोटल कैपेसिटी है 440 मेगावाट की कैपेसिटी के साथ ये काम करता है। इसको कलपक्कम, अ, Nuclear Power Station के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट वन इज, नेक्स्ट वन में हम लोग देखेंगे Kakrapar atomic power station. Kakrapar Gujarat में लगा हुआ है, सूरत के पास। 1984 से बनना शुरू हुआ और 1993 में ये ऑपरेशनल हो गया। तब से यह इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। इसमें 2 रिएक्टर लगे हुए हैं और टोटल 1140 मेगावाट प्रोड्यूस करता है। जैसे आप इसमें भी देख पा रहे होंगे, एक रिएक्टर और 2 रिएक्टर, इसमें 2 रिएक्टर आपको दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट वन इज <clears throat> कुडनकुलम। ये सबसे लेटेस्ट Nuclear Power Station है। इसको 2002 से बनना शुरू हुआ और 2013 में ये ऑपरेशनल हो गया। तमिलनाडु के कुडनकुलम में बना हुआ है, 2 रिएक्टर के साथ 2000 मेगावाट, यानी एक रिएक्टर में 1000 एमडब्ल्यू बनाता है वो इलेक्ट्रिसिटी, यानी बहुत हैवी कंबक्शन की, हैवी फिजन वहां पर कराया जाता होगा। Got it.
Next one is in India there are so many other proposed और प्लान्ड एटॉमिक रिसर्च सेंटर्स, जिनको आप लोग देख सकते हैं। जैसे इसमें तारापुर में भी बहुत सारे नए रिएक्टर लगाए जा रहे हैं, मद्रास में भी नए रिएक्टर यानी कि कलपक्कम की बात करेंगे, कैगा में भी नए रिएक्टर, और चुटका मध्य प्रदेश जो मंडला में लगने वाला है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। गोरखपुर हरियाणा में भी लगने वाला है जो 2800 एमडब्ल्यू के लिए काम करेगा, और एक है भीमपुर मध्य प्रदेश, ये भी लगने वाला है, डेट प्रपोज्ड है। माही बांसवाड़ा राजस्थान में, हरिपुर वेस्ट बंगाल में, और मीठी बिरडी गुजरात में, और कोबड़ा आंध्र प्रदेश में, और जैतपुर महाराष्ट्र में। तो कौन-कौन से कहां पर प्रपोज्ड हैं इनको जरूर एक बार देखिएगा, ताकि हम लोग ये समझ पाएंगे कि जो nuclear power station है वो आगे कहां लगाए जा रहे हैं। ठीक है, कुछ nuclear power station जो पहले से बने हुए हैं उन्हीं की पावर को एनहेंस किया जा रहा है, कुछ नए सेटअप किए जा रहे हैं, प्रपोज किए जा रहे हैं। ठीक है, तो ये था nuclear power station के बारे में। Nuclear power station आप लोग समझ पाए, आई थिंक आप लोग थोड़ा-थोड़ा समझ पाए होंगे कि न्यूक्लियर से पावर कैसे जनरेट की जाती है और nuclear power station क्या होता है, रिएक्टर क्या होता है, यूरेनियम क्या होता है, यूरेनियम को एनरिच कैसे करते हैं, हाई एनरिच यूरेनियम कौन सा होता है, लो एनरिच यूरेनियम कौन सा होता है। These all are fact you should know about your exam. The next series we are going to discuss some other sources of energy, other power stations. तब तक आप इसको रिवाइज करेंगे, इसको पढ़ेंगे, इसमें जो भी चीज़ें आपके एग्जाम की हैं उनको आप लोग याद रखेंगे। Best of luck for your for your exam and keep study and keep listening. Thank you very much.